नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। रीट परीक्षा को लेकर राजस्थान विधानसभा में हुए हंगामे पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बीजेपी को आड़े हाथों लिया है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि आज गुजरात में 13 फरवरी को प्रस्तावित नॉन सेक्रेटेरिएट क्लर्क की परीक्षा को स्थगित किया गया है। इस परीक्षा को चार सालों में तीन बार स्थगित किया गया है। सीएम ने कहा कि मैंने पूर्व में भी कहा कि विभिन्न राज्यों में पेपर लीक, नकल, फर्जी डिग्री आदि के संगठित गिरोह से सभी परीक्षाओं में परेशानियां आ रही हैं। बीजेपी ने प्रदेश के युवाओं को भड़काकर जिस तरह का हिंसात्मक माहौल बनाया, उसके कारण रीट लेवल टू की परीक्षा रद्द की गई। इससे करीब पंद्रह हजार युवाओं की आशाओं को धक्का लगा है। भारतीय रिजर्व बैंक ने लगातार दसवीं बार रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया है। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने मौद्रिक नीति समिति की मीटिंग में रेपो और रिवर्स रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं करने का फैसला किया है। लोन की ब्याज दरें तय करने वाले रेपो रेट अभी चार प्रतिशत और रिवर्स रेपो रेट अभी तीन पॉइंट पैंतीस प्रतिशत है। हालांकि आरबीआई गवर्नर ने चेतावनी दी है कि मार्च तक महंगाई पीक पर पहुंचने की आशंका है। इसके अलावा आपका लोन भी फिलहाल सस्ता नहीं होगा। राजस्थान में राजनीतिक नियुक्तियों का इंतजार खत्म हो गया है। गहलोत सरकार ने चवालीस बोर्ड, निगम और आयोगों में अट्ठावन नेताओं को राजनीतिक नियुक्तियां देकर साधा है। ज्यादातर नियुक्तियां गहलोत खेमे से हुई हैं, जबकि पायलट खेमे से पाँच से छह लोगों को जगह मिल पाई है। असंतुष्ट चल रहे कुछ विधायकों के अलावा वरिष्ठ कांग्रेस नेताओं को भी साथ लिया है। पूर्व प्रदेशाध्यक्ष चंद्रभान को बिसू का उपाध्यक्ष और पूर्व नेता प्रतिपक्ष रामेश्वर डूडी को state agro industries development board का अध्यक्ष बनाया गया है। राजस्थान की राजधानी जयपुर में सड़क पर दौड़ रही पाँच करोड़ कीमत की लैम्बोर्गिनी कार का ट्रैफिक पुलिस ने पाँच हजार का चालान काट दिया। ये कार शॉटगन के अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी विवान कपूर चला रहे थे। वे चार दीवारी में कार को दौड़ाते हुए बड़ी चौपड़ पर पहुंचे। तभी वहां तैनात ट्रैफिक पुलिस के जवानों ने जब बिना नंबर की गाड़ी को देखा तो कार को रुकवाया। कार में आगे नंबर प्लेट नहीं लगी थी। पूछने पर कार चला रहे इंटरनेशनल खिलाड़ी विवान ने पुलिसकर्मियों को बताया कि कार विदेशी होने से आगे की तरफ नंबर प्लेट लगी नहीं होती है। तब हेड कांस्टेबल सुल्तान सिंह ने traffic police inspector Naresh Kumar Meena को सूचना दी। राजस्थान बोर्ड परीक्षा 2022 की तारीख को आगे बढ़ा दिया गया है। राजस्थान के शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला ने खुद इस बाबत नई जानकारी साझा की है। राजस्थान बोर्ड दसवीं और बारहवीं परीक्षा में बैठने वाले छात्रों के लिए ये अहम खबर है। राजस्थान में विधानसभा सत्र के चलते Rajasthan board of secondary education exam यानी दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं का शेड्यूल आगे बढ़ाया गया है। अब मार्च के पहले हफ्ते के बजाय परीक्षाएं मार्च के आखिरी हफ्ते में शुरू होंगी। झालावाड़ जिले के पिड़ावा क्षेत्र में नदी जोड़ो योजना के तहत आहू चंवली लिंक नहर बनाई गई है। नहर के बनने के बाद बारिश के दौरान खाली रहने वाली चंवली डैम में आहू नदी का पानी पहुंचने लगा है। हर बार बारिश के समय व्यर्थ बहने वाला पानी चंवली बांध तक पहुंचेगा और डैम भर जाएगा। सिंचाई और पेयजल की आपूर्ति करने के लिए महत्वपूर्ण चंवली डैम से हजारों किसान लाभान्वित होंगे। पिछले साल पिड़ावा क्षेत्र में नहर की गहराई और चौड़ाई कम होने के कारण किसानों की हजारों बीघा फसल बर्बाद हो गई थी। शिकायत के बाद भी समस्या का समाधान नहीं हुआ। ऐसे में किसानों को फिर से चिंता सताने लगी है।
भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी ने बावड़ी के पटवारी को आठ हजार रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। उसने ये रिश्वत एक जमीन नामांतरण करने की एवज में ली थी। एसीबी के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक भोपाल सिंह लखावत ने बताया कि डावोला का बास बावड़ी के पप्पूराम जाट ने एसीबी ऑफिस में लिखित शिकायत दी थी कि उसकी पत्नी के नाम कृषि भूमि का नामांतरण करने के लिए बावड़ी चक द्वितीय पटवारी भंवरलाल प्रजापति ने दस हजार रुपए की रिश्वत मांगी। इसमें दो हजार पहले ले लिए। पशुधन विकास बोर्ड के नवनियुक्त अध्यक्ष राजेंद्र सिंह सोलंकी का गुरुवार को उनके समर्थकों ने नई नियुक्ति पर स्वागत किया। पूर्व विधायक मलखान सिंह बिश्नोई सहित वरिष्ठ कांग्रेस नेता कन्हैयालाल जांगिड़, पूर्व पार्षद प्रतिभा गहलोत, जेल विकास बोर्ड की उपाध्यक्ष गीता बरबड़ सहित माली समाज के कई लोगों और अन्य समर्थकों ने स्वागत किया। जोधपुर शहर विधायक मनीषा पवार का जन्मदिवस गुरुवार को धूमधाम से मनाया गया। इस अवसर पर उन्हें बधाइयां देने के लिए समर्थकों की भीड़ लगी रही। उनके समर्थकों ने विधायक कार्यालय में केक काटा और उन्हें मालाओं से लाद दिया। वहीं उन्हें हरी घास से तौला गया और उनके वजन के बराबर हरी घास गौशाला को दान की गई। इसके अलावा यहां उनके दीर्घायु के लिए हवन भी किया गया, जिसमें विधायक ने स्वयं आहुतियां दी। रीट पेपर लीक मामले की सीबीआई जांच की मांग और जयपुर में हुई लाठीचार्ज के खिलाफ गुरुवार को भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा ने जोधपुर कलेक्ट्रेट के बाहर प्रदर्शन किया। इसके बाद राज्यपाल के नाम जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया। भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के जिलाध्यक्ष अब्दुल रशीद अब्बासी ने बताया कि कलेक्ट्रेट के बाहर अल्पसंख्यक मोर्चा के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी कर प्रदर्शन किया। जोधपुर के शास्त्री नगर ए सेक्टर स्थित श्री विश्वकर्मा जांगीड़ पंचायत भवन में श्री विश्वकर्मा युवा संघ की बैठक आयोजित की गई। बैठक में सर्वसम्मति से नव कार्यकारिणी गठित की गई। बैठक में 14 फरवरी को आराध्य देव भगवान विश्वकर्मा की जयंती महोत्सव के उपलक्ष्य में श्री विश्वकर्मा युवा संघ द्वारा 13 फरवरी को वैक्सीनेशन शिविर लगाने की रूपरेखा तैयार की गई। जोधपुर राजघराने की पूर्व राजमाता कृष्णा कुमारी की वर्षगांठ H H Maharaja Gaj Singh medical wing और मदर वर्ल्ड फाउंडेशन ट्रस्ट के संयुक्त तत्वाधान में सेवा कार्यों के साथ मनाई गई। इस अवसर पर कुष्ठ आश्रमों, आमजन के लिए निःशुल्क चिकित्सा शिविर आयोजन, महिलाओं को साड़ियां, फल, मिष्ठान, बच्चों को गर्म जैकेट, स्वेटर्स भी भेंट किए गए। अजमेर में सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय में गुरुवार को डॉक्टर एस के उपाध्याय ने प्राचार्य पद संभाल लिया। वे एक सौ पिचासी वर्ष पुराने कॉलेज के बयालीसवें प्राचार्य बने हैं। डॉक्टर उपाध्याय ने इसी कॉलेज से एमएससी फिजिक्स की पढ़ाई भी की है। कॉलेज में दीपक मेहरा की सेवानिवृत्ति के बाद प्राचार्य पद रिक्त था। बुधवार को उच्च शिक्षा विभाग ने आदेश जारी कर फिजिक्स के सह आचार्य डॉक्टर सुधीर कुमार उपाध्याय को प्राचार्य नियुक्त किया है। भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत बन रहे नई दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे में नई दिल्ली से कोटा का काम अगले साल फरवरी तक पूरा हो जाएगा। इसके बाद इस एक्सप्रेस वे पर बूंदी कोटा से दिल्ली के बीच राजधानी एक्सप्रेस की गति से दौड़ेगी और चार घंटे में दोनों शहरों के बीच की दूरी पूरी की जा सकेगी। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला की ओर से राजस्थान में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के कार्यों की समीक्षा बैठक में मंत्रालय के अधिकारियों ने ये जानकारी दी।
राजस्थान में बेरोजगारी भत्ते के ताज़ा हालात ये हैं कि पिछले साल तक जहां भत्ता लेने वालों की कतार लाखों में थी, वहीं नई योजना में बेरोजगार भत्ता लेने नहीं आ रहे हैं। हालांकि कांग्रेस सरकार ने राज्य के बेरोजगारों को लुभाने के लिए भले ही बेरोजगारी भत्ते की राशि में एक हजार रुपये की बढ़ोतरी कर दी है, लेकिन भत्ते के साथ लगाई गई शर्तें राज्य के बेरोजगारों को रास नहीं आ रही है। सरकार बेरोजगारों का इंतजार कर रही है। एक जनवरी से सरकार ने योजना में नए प्रावधान जोड़े हैं, जिसे बेरोजगारों ने सिरे से खारिज कर दिया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।